सो इस क्या आप रेडी हो यामा के 200 सीसी इंजन्स को एक्सपीरियंस करने के लिए? सो जी हाँ, यामा की तरफ से जो है 200 सीसी बाइक्स आ रही है इस साल। एंड ये जो है हो सकता है आपको एम टी फिफ्टीन वाले जो है मॉडल में देखने को मिले, लाइक एम टी टू हंड्रेड जो है अभी देखने को मिलेगी। अभी तक जो है एम टी फिफ्टीन देखने को मिलती थी डेढ़ सौ सीसी के इंजन के साथ में, अभी जो है MT-02 अपने को देखने को मिलेगी, जिसमें जो है टू हंड्रेड सीसी का इंजन होगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होगा, सीधी सी बात है। उसके बारे में ज़्यादा बताने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि वन फिफ्टी सीसी जिन, जिन्होंने भी चलाई है ना, या फिर जिन्होंने सुना है कि भाई क्या चीज़ है, तो उसी हिसाब से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि भाई टू हंड्रेड सीसी क्या चीज़ होने वाली। सो यहाँ पे जो है छोटा सा अपडेट आया एम टी फिफ्टीन के इस लाइक नए मॉडल का, एम टी टू हंड्रेड का, या फिर बोलो MT-02। तो यहाँ पे जो है टू हंड्रेड सीसी की जो बाइक है वो जो है इंडियन मार्केट में अभी आ जाएगी कुछ ही दिनों बाद। एंड इसका जो लाइक एक्सपेरिमेंट चल रहा था इनका टू हंड्रेड सीसी का, वो कंप्लीट हो चुका है, लास्ट फेज थी वो भी ख़त्म हो गई है। एंड जो इंजन है वो अभी रेडी है बाइक्स में लाइक जो है लगने के लिए, या फिर बोल सकते हो कि हाँ आप टू हंड्रेड सीसी की बाइक्स इनकी आने वाली है इंडियन मार्केट में। सो यहाँ पे जो है एक्सपेक्टेड जो मॉडल है फिलहाल वो एम टी में ही आएगा, लाइक एम टी में ही जो है टू हंड्रेड सीसी को आप लोगों को जो है दिखाने वाले हैं पहले। एंड ये जो मॉडल है ना इंडियन मार्केट में काफ़ी जल्दी आ सकता है। जहाँ तक मेरे को लग रहा है ये मॉडल इंडियन मार्केट में इस साल के अगस्त अक्टूबर के आसपास जो है आएगा। बोल सकते हो कि यहाँ फेस्टिवल सीजन में जो है आपको नई एम टी देखने को मिल जाएगी, जो कि टू हंड्रेड सीसी में होने वाली है। और ये जो टू हंड्रेड सीसी इंजन होने वाला है ना, ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होने वाला है। और ये जो इंजन है भाई, सीधी सी बात है, टू हंड्रेड सीसी है तो माइलेज भी जो है आपको थोड़ी सी कम देगा कंपेयरिंग टू एम टी फिफ्टीन। लगभग मान के चलो कि हाँ थर्टी फाइव से फोर्टी तक की माइलेज दे देगा। बाकी जो है परफॉर्मेंस में नो डाउट कोई भी कमी यहाँ पे नहीं लगेगी आपको, परफॉर्मेंस जो है काफ़ी ज़बरदस्त मिलेगी। एक तरह से जो है ना बोल सकते हो भाई ये जो बाइक है टक्कर देने वाली है आपकी एन एस टू हंड्रेड वगैरह को, अपाचे टू हंड्रेड वगैरह को, इन सब बाइक्स को जो अच्छे से टक्कर देगी। क्योंकि अभी तक जो है बेचारी ड्रैग रेस में भी हार जाती थी इन दोनों ही बाइक से, लेकिन अब नहीं हारेगी क्योंकि अब जो इंजन है ना वो ज़बरदस्त आ रहा है। जो प्राइस है वो लगभग ढाई लाख रुपए तक जाएगी ऑन रोड। सो यहाँ पे जो है हो सकता है आगे लाइक जो है आने वाले टाइम में उसमें जो है ना टू हंड्रेड सीसी आपको आर वन फाइव में भी देखने को मिल जाए, लाइक are to भी देखने को मिल जाए। तो ये सब जो है हो सकता है आने वाले अपकमिंग मंथ्स में। तो आप लोग जो है कौन सी बाइक के लिए ज़्यादा वेट करना चाहोगे, आर टू के लिए या फिर MT-02 के लिए, तो जो है मेरे को ज़रूर बताना। बाकी यार फिलहाल जो है यही अपडेट था कि ये जो बाइक है लाइक अभी जो है लॉन्च हो जाएगी इस साल के मिड तक, एंड इसका जो लास्ट फेज था वो कंप्लीट हो चुका है। सो यहाँ पे जो जो लोग एम टी के नए मॉडल के लिए वेट करना चाहते हो भाई वेट कर लो थोड़ा सा, आपको जो है कुछ नया देखने को मिल सकता है। बस ये कि थोड़ी प्राइस जो इसकी ज़्यादा जाएगी, बाकी जो है यार बाइक में कोई भी कमी नहीं होगी। तो यहाँ पे जो लोग भाई इसको अफोर्ड कर सकते हैं ना उनके लिए काफ़ी अच्छी साबित हो सकती है। इसके अंदर ये पुराना मीटर नहीं आएगा, इसके अंदर लेटेस्ट जो आर वन फाइव का नया मीटर टी एफ टी वाला वो देखने को मिलेगा। बाकी ड्यूअल चैनल एबीएस मिल जाएगा, U S D suspension, L E D headlamps वगैरह ये सब आपको देखने मिलेगा इस बाइक में। लुक्स जो है हो सकता है सिमिलर ही रहे एम टी फिफ्टीन जैसे ही है, थोड़ा बहुत इसका फ्रंट फेस जो है चेंज कर दें, बाकी जो है मेरे को नहीं लगता ज़्यादा कुछ चेंज होगा। सो आप इसके लिए वेट कर सकते हो। मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में, कोई नया अपडेट आएगा तो जल्दी ही बताऊंगा। सो गाइस तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all guys.